देखिए बस हो गया। Nature of light के बारे में बात करने जा रहे हैं, दोबारा बात कर रहे हैं। अलग अलग साइंटिस्ट ने <clears throat> light के नेचर के बारे में अलग अलग थ्योरी दी। 1675 में, में सर आइजैक न्यूटन साहब ने एक थ्योरी दी। उनका कहना था <clears throat> कि लाइट छोटे छोटे पार्टिकल्स के फॉर्म में चलती है, very small particle, tiny particles. उनका नाम कर्पसल्स रखा उन्होंने। हमको ऐसा लगता है कि जैसे किसी झरोखे से लाइट आती हो <clears throat> तो आपने देखा होगा लाइट में कुछ सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं। नहीं, ऐसा होगा नहीं। वो पार्टिकल कौन से, धूल के कण होते हैं ना, वो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं। तो उन्होंने कहा कि लाइट छोटे छोटे पार्टिकल्स के फॉर्म में चलती है, इन्हें कर्पसल्स कहते हैं। अलग अलग कलर के, अलग अलग कलर के कर्पसल्स की साइज अलग अलग होती है, और जब ये कर्पसल्स हमारी आँख पे पड़ते हैं तो हमको सेंसेशन ऑफ साइट, यानी कोई चीज़ हमको दिखाई पड़ती है। अच्छा, लाइट किस फॉर्म में चलती है? उनका मतलब था कि रे के फॉर्म में चलती है, पार्टिकल के फॉर्म में चलती है, और जब लाइट कहीं गिरती है तो ऐसे कर्पसल जो है बिखर जाते हैं। ये न्यूटन की थ्योरी थी, ठीक है। इस पर बेस्ड उन्होंने रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को समझाया। क्योंकि थ्योरी एक्सेप्टेड नहीं है इसलिए उसको हम समझा नहीं रहे। उनका कहना यह था कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, वो कहते थे कि वैसे ये कोई रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। रिफ्लेक्टिंग सरफेस का मतलब ये पॉलिश्ड मिरर है, नीचे का पार्ट इसका पॉलिश्ड होगा। तो जब लाइट ऐसे आती है ना पार्टिकल के फॉर्म में, तो उनका कहना था कि ये जो सरफेस है ना, ये इसको रिपेल करेगा, और ये इस पे आते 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 इतना रिपल्सन हो जाएगा कि वापस लौट जाएगी, और जब रिफ्रैक्शन होगा तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा। तो ये तो बड़ा इलॉजिकल था कि कैसे अट्रैक्ट करेगा, कैसे करेगा, वही कांच अट्रैक्ट कर रहा है, वही कांच रिपेल कर रहा है। तो ये थ्योरी उनकी एक्सेप्ट नहीं की गई, ठीक है। अच्छा, न्यूटन साहब के दौर में एक ऐसा समय कि जब न्यूटन कोई नियम बताते थे तो आसपास तो कोई ऐसा फटकता नहीं था कि जो उनके नियम पे इब्बट करे। या तो भाई बड़े ही इंटेलिजेंट थे और या तो गुंडागर्दी ज़्यादा थी कि अगर मेरे नियम पे कोई बोले तो बोले ना हो उजड़ दूंगा। तो इन्हीं के दौर में दूसरे एक साइंटिस्ट थे mister Huygens, H U Y G E N S, Huygens. ये 1678 एडी, ये दूसरे देश में थे इसलिए थोड़ा डरते नहीं होंगे, ठीक है। हाइगेंस साहब ने कहा कि लाइट वेव के फॉर्म में चलती है। अब नियम चेंज हो गया, लाइट पार्टिकल के फॉर्म में नहीं चलती है, लाइट वेव के फॉर्म में चलती है। लेकिन हाइगेंस किस तरीके की वेव होती है ये नहीं बता पाए। उनका कहना था कि जो लाइट होती है, तो हाइगेंस का मतलब मानना था कि लाइट वेव के फॉर्म में चलती है, और लाइट को उन्होंने कौन सी वेव मानी, जो साउंड वेव थी। साउंड वेव कैसी होती है, लॉन्गिट्यूडनल होती है ना, कुछ भी बोल दो, ट्रांसवर्स होती है, नहीं तो लॉन्गिट्यूडनल होती है, ट्रांसवर्स नहीं होती, लॉन्गिट्यूडनल होती है। हाइगेंस का मानना था कि लाइट लॉन्गिट्यूडनल वेव है। अब इन चूंकि साउंड वेव की खोज हो चुकी थी उस समय तक, तो लाइट को चलने के लिए, जब वेव को चलने के लिए मीडियम चाहिए, तो इनका मतलब था, मानना था कि एक ईथर ऐसा मीडियम है। क्यों माना ये तो यही जाने। ईथर एक ऐसा मीडियम है जो यूनिवर्स में हर जगह व्याप्त है। क्यों व्याप्त है, क्या है, ये इनके दिमाग की उपज है, हर जगह व्याप्त है और उस ईथर के पार्टिकल की हेल्प से लाइट आगे बढ़ती है, ठीक है। लेकिन बाद में ये ईथर वाला जो फंडा था वो हट गया, बोले ईथर ईथर कहीं नहीं, पागल बना रहे हो। तो ये थ्योरी इनकी ईथर वाली फेल हो गई, लेकिन वेव थ्योरी फेल नहीं हुई। इनका मानना था कि लाइट लॉन्गिट्यूडनल वेव है, लॉन्गिट्यूडनल। इसको बाद में साइंटिस्ट यंग साहब आए, और साइंटिस्ट थे एक यंग साहब हैं, और भी लोग आए, उन्होंने कहा कि लाइट ट्रांसवर्स वेव होती है, लॉन्गिट्यूडनल नहीं होती है, ट्रांसवर्स होती है। एक एक्सपेरिमेंट किया गया, उस ट्रांस उस एक्सपेरिमेंट को अभी बताया जाएगा, उसमें लॉन्गिट्यूडनल मान के एक्सपेरिमेंट किया गया, लेकिन लॉन्गिट्यूडनल के हिसाब से वो थ्योरी नहीं आ रही थी, वो ट्रांसवर्स के हिसाब से आ रही थी, ठीक है। पोलराइजेशन आप पढ़ेंगे आगे। तो उन्होंने कहा लाइट ट्रांसवर्स होती है और लाइट वेव के फॉर्म में चलती है, और वेव की हेल्प से और भी रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन, इंटरफेरेंस, बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन की गई। इसके बाद 1873 में मैक्सवेल साहब आए, ये बहुत दिनों बाद मैक्सवेल साहब आए, उन्होंने कहा लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, आप इसको पढ़ चुके हैं। ये ईयर कौन सा है इनका, 1873। ये जो ईयर हम लिख रहे हैं ये बहुत एथेंटिक नहीं, एक आध साल आगे पीछे हो सकता है। ईयर में दिक-, दिक्कत क्यों होती है? हमने कोई खोज शुरू की, मान लिया हमने 1900 में कोई खोज शुरू की, हमारा, हमारे मन में कोई बात उपजी कि ऐसा होना होता है, और उस थ्योरी को कहीं कहीं पर एक पेपर में पब्लिश किया गया। साइंटिस्ट के जो पेपर्स होते थे, रिसर्च पेपर, वो पब्लिश होते रहते थे। अब मान लिया हमने 10 साल तक एक्सपेरिमेंट किया और 1910 में वो एक्सपेरिमेंट फाइनल हो गया, यानी कि हमारी जो थ्योरी 1900 में प्रपोज थी 1910 में प्रूफ हो गई, यानी वो थ्योरी सही थी। तो कोई 1900 लिखेगा, कोई 1905 लिखेगा, कोई 1910 लिखेगा, तो एक दो साल का डिफरेंस होता है, ठीक है। तो मैक्सवेल साहब आए, मैक्सवेल ने कहा लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में चलती है। इसके लिए बहुत सारी थ्योरी दी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, वो आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। इसके बाद प्लांक की क्वांटम थ्योरी आई, प्लांक्स क्वांटम थ्योरी, नाम सुने होंगे आपने, Planck's quantum theory, quantum theory. वैसे प्लांक साहब ने तो लाइट के बारे में बात नहीं की थी, उन्होंने रे-, रेडिएशंस के बारे में बात की थी कि रेडिएशन छोटे-छोटे बंडल्स के रूप में चलता है जिन्हें क्वांटा कहते हैं, ठीक है। बाद में लाइट को भी मान लिया गया कि लाइट छोटे-छोटे पैकेट्स के फॉर्म में चलती है, इसको क्वांटा कहते हैं। और ये कहा था आइंस्टीन साहब ने। प्लैंक की थ्योरी किसके लिए थी?
रेडिएशन के लिए थी, और बाद में इन्हीं थ्योरी को आइंस्टीन ने एक बेस बना करके 1905 में <clears throat> ये बताया कि लाइट छोटे-छोटे पार्टिकल्स की फॉर्म में चलती है, यानी ही this person was right, Newton was right according to Huygens, according to Einstein he was right, उसमें वो सही कह रहा था। हाँ, रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन को उन्होंने अजीब तरीके से प्रूव किया। तो ये लाइट का सफ़र है, अभी तक जो हम सफ़र में हैं वो क्वांटम, क्वांटम थ्योरी में है। लाइट वेव के फॉर्म में चलती है, ये भी सही है। लाइट रे के फॉर्म में चलती है, ये भी सही है। लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में चलती है, ये भी सही है। और लाइट छोटे छोटे पैकेट्स फॉर्म में चलती है, ये भी सही है। सब कुछ सही है, ठीक है। अब ये कैसे हो सकता है कोई रे के फॉर्म में भी चले और अब एक पार्टिकल मतलब पार्टिकल के फॉर्म में भी चले, और ये नहीं हो सकता है ना। आपने कभी कैट, कैट वॉक देखी है, हीरोइन करती है ऐसे ऐसे टांग रखती है, देखा है ना। तो heroine is the particle moving in the wave form. नहीं देखा, नहीं देखा आपने? नहीं देखा ही होगा ना। वो रैंप पे कहते हैं वो चलती है ऐसे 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 टांग, ऐसे ये वाली टांग ऐसे रखती है ऐसे ऐसे। वो चूंकि ऐसे ऐसे चलेंगे तो कैमरा इतना लंबा तार है नहीं, वरना हम भी चल के दिखाते हैं। हाँ, क्यों नहीं देखा है हमने? देखो हम हर चीज़ देखे हैं, क्योंकि हमको तो अपनी पढ़ाई में काम देना था, हमको बताना था कि पार्टिकल कैसे वेव के फॉर्म में चलता है। कभी कोई भैंस चलती हुई देखिए, मटक मटक के चलती है, तो भैंस is a particle moving in the like, like a particle, but it shows the wave nature. उसका पाथ देखिए तो wave nature शो करता है। तो ये लाइट की पूरी थ्योरी है, इसकी केवल आप हेडिंग डाल लीजिएगा, हमें मेन हाइगेंस थ्योरी को उठाना है, ठीक है, नोट करिए। अब चूंकि वेव की बिरादरी में बहुत सारे वर्ड आएंगे, उसकी पहला वर्ड है Wavefront. जरा Wavefront को समझने की कोशिश करिए। अगर आप किसी तालाब में एक पत्थर मारिए, पत्थर का टुकड़ा डालिए, तो आप देखेंगे वहां पर गड्ढा हो जाएगा, ठीक है। होगा क्या, उस गड्ढा जब हो गया तो पानी में इलास्टिक नेचर होता है, तो पानी उस चेंज को अपोज करेगा, उस गड्ढे को भरने के लिए अगल-बगल से पानी आना शुरू हो जाएगा, उस गड्ढे को भर देगा। भरने के बाद भी पानी चूंकि फ्लो से आ रहा है वो आधा चला जाएगा। अब क्या हो गया, पानी उस लेवल से थोड़ा ऊपर हो गया, फिर वो अपोज करेगा, वो पानी दूर जाएगा। यही वेव होती है, ठीक है। लेकिन अब वो गड्ढा हो जाएगा, पानी आएगा, पानी ज़्यादा हो जाएगा, पानी दूर जाएगा, तो लॉजिक अजीब लिखने में दिक्कत होगी। जब इसमें गड्ढ, इसमें जब पत्थर मारते हैं, देखा होगा कि पत्थर के चारों ओर ऐसे वेव बनना शुरू हो जाती है, देखा है ना, ऐसे चारों ओर वेव बनना शुरू हो जाती है। अगर यहाँ बाहर से आप देखिए तो आपको लगेगा कि ये जो वेव है ना, कहीं पर ऐसे उठी हुई नजर आएगी, कहीं नीचे होगी, कहीं उठी होगी, ऐसे कुछ दिखाई पड़ेगी आपको।
ठीक है, जैसे हम मान लें कि जिस जगह आपने पत्थर डाला वहां पर वेव मान लेते हैं कि दो मीटर पर सेकंड रफ्तार जा रही है, ठीक है, तो एक सेकंड में वो दो मीटर दूर डिस्टेंस कवर करेगी, ठीक है, तो दो मीटर वाला पार्टिकल डिस्टर्ब होगा, फिर आगे बढ़ेगी, फिर वो डिस्टर्ब होगा, तो इस प्रकार से वेव चलती है। तो जरा समझिएगा, यानी कि अगर प्रैक्टिकली समझिएगा तो जहां आपने गड्ढे पत्थर को डाला है, कुछ पार्टिकल ऊपर जाएंगे, उसके बगल वाले थोड़ा नीचे जाएंगे, फिर ऊपर जाएंगे, फिर नीचे जाएंगे। इस ये जो पूरा एक सर्कल हम बता रहे हैं इसी को हम Wavefront कहते हैं। नहीं समझ में आया, दूसरी तरीके से समझ लीजिएगा। हमने बताया था कि अगर हम बोल रहे हैं तो साउंड वेव है ना जो आप तक पहुंच रही है, तो कैसे वो वेव चल रही है, उसके लिए ज़रूरी है मीडियम हो और मीडियम में इलास्टिसिटी हो। कैसे? अगर हम अपने मुंह के चारों ओर एक थोड़ा सा सरफेस खींचे ऐसे, तो जैसे हम बोले हो, पार्टिकल यहाँ चले गए, लौटिक नहीं आए, बोले अब ना आप, हमारे मुंह के पास के पार्टिकल दूर चले गए, और यहाँ क्या हो गया, वैक्यूम। पार्टिकल बोले हम लौट के नहीं आएंगे, बहुत चिल्लाते रहते हो, हो, हो क्या करते हो। अब बीच में क्या हो गया, तो दोबारा आवाज़ आएगी तुम तक नहीं आएगी, ये पार्टिकल फिर लौट के आ जाते हैं, फिर चिल्लाओ बेटा हो, हाँ आओ फिर चिल्लाओ, अच्छा लग रहा, आओ पापा तुम हो चलो, पापा मम्मी सब <laughs> मूवमेंट कर रहे हैं। मैं मान लूँ कि वो पार्टिकल के उनके खानदान होते होंगे। तो अगर ये हम सरफेस खींचें तो जैसे हम आवाज़ करेंगे सब पूरा सरफेस इधर आएगा, इस सरफेस से बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, वो सब आगे जाएंगे, सब पीछे जाएंगे, सब आगे जाएंगे, ऐसे वाइब्रेट करेंगे। ये Wavefront है। यानी अगर किसी मीडियम में कोई सरफेस खींचे और सरफेस में बहुत सारे पार्टिकल्स हों और वो सभी पार्टिकल्स सेम फेज में ऑसिलेट करें तो उसको हम क्या कहते हैं, Wavefront कहते हैं। ठीक है, तो पहले कहानी लिखिए, फिर इस कहानी के बारे में बात करें। Wavefront लिखिए, if we draw surface in a medium, if we draw a surface in a medium <clears throat> such that, such that all the medium particles, all the medium particles lying in the surface, lying in the surface are in the same phase of oscillation, are in the same phase of oscillation, same phase of oscillation, then this surface is called wavefront. Then this surface is called wavefront. Then this surface is called wavefront. इस सरफेस को हम क्या कहते हैं, Wavefront कहते हैं। दूसरी तरीके से प्रैक्टिकली समझिएगा, आप लोगों में कितने लोग समुद्र के किनारे गए हैं?
नहीं, तालाब के किनारे, समुद्र के किनारे गए हैं, तो समुद्र में बहुत सारी बहुत बड़ी वेव आती है, जैसे दीवार जैसी वेव आती है, ठीक है। अब जरा समझिएगा, जब प्रैक्टिकली समझिएगा, समुद्र की वेव आगे आ रही है, हमको क्या लगेगा पीछे से कोई धक्का मार रहा होगा। जैसे अब दस लोग खड़े हों, पीछे से हमने एक इनविजिबल तरीके से सबको धक्का मार दिया तो सब लोग ऐसे आगे चले जाएंगे। तो एक समुद्र की लहर पूरी हमारे तरफ आ रही है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं पीछे से कुछ एक, एक सिस्टम होगा जो उसको धक्का मार रहा होगा। तो जो लहर है वो क्या है, Wavefront है। उस लहर में बहुत सारे पानी के पार्टिकल्स हैं, वो सेम फेज में ऑसिलेट करते हुए आते हैं, ठीक है, कि आगे पीछे हो जाते हैं, कि आधे इधर गए आधे पीछे चले गए, एक साथ आते हैं, तो ये Wavefront है, उसमें एनर्जी भी है, ठीक है। यानी कि अगर हम मान लें कि ये सरफेस हम ड्रॉ कर रहे हैं, ये सरफेस हम ड्रॉ कर रहे हैं और यहाँ पर लाइट का कोई सोर्स है, मान लेते हैं मैं लाइट को ऐसे मानता हूँ कि लाइट बहुत सारे पचास वेव्स हैं और जाके सरफेस से टकरा गई, ठीक है। तो सरफेस क्या करेगा, ऑसिलेट करने लगेगा ना। तो हम मान लेते हैं कि सब सरफेस इधर जाएगा तो जितने पचास पार्टिकल हैं वो सब इधर जाएंगे, पीछे आएगा सब पचास पीछे आएंगे, तो ये सरफेस क्या कहलाएगा, Wavefront कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब वेव को चलाएंगे तो Wavefront को चलाएंगे, तो यहाँ जब वेव चलेगी तो Wavefront के रूप में चलेगी। मतलब सूर्य से लाइट निकली तो हम मान लेता हूँ सूर्य के चारों ओर एक, एक सरफेस है, जब लाइट गिरी तो सरफेस भी गिरी, सरफेस वाइब्रेट करने लगा, ठीक, उस वाइब्रेशन से एनर्जी निकली, बगल वाला सरफेस वाइब्रेट करने लगा, बगल वाला, ये, ये वाइब्रेशन हमारे तक पहुंचते हैं। तो ये जो सरफेस है क्या है, Wavefront है, ठीक है। तो अलग अलग सरफेस के Wavefront का नेचर अलग अलग होगा, ठीक है। अलग अलग सोर्स के Wavefront के अलग अलग टाइप होते हैं। सबसे पहले अगर पॉइंट सोर्स हो, Wavefront किसका निकाले जा रहे हैं, पॉइंट सोर्स हो। प्रैक्टिकली बताइए पॉइंट सोर्स का Wavefront कैसा होगा। एक बल्ब जलाइए, बल्ब एक पॉइंट सोर्स है, ठीक है। तो बल्ब से जो वेव आप तक आ रही है वो किस फॉर्म में आ रही है, सर्कुलर आ रही है। बल्ब सर्कल नहीं होता है, स्फेरिकल होगा ना। भाई बल्ब है तो मैं मान लेता हूँ बल्ब के चारों ओर एक सरफेस होगा। जब बल्ब से लाइट निकली तो सरफेस पे गिरी, सरफेस वाइब्रेट किया, ऐसे ये वाइब्रेशन आगे बढ़ रहे हैं। तो यानी किसी पॉइंट सोर्स का Wavefront कैसा होता है, स्फेरिकल होता है। प्रैक्टिकली समझ में नहीं आई तो लिखिए पॉइंट सोर्स के लिए लिखिए, हेडिंग डालो different types of wavefront, heading डाल दीजिएगा different types of wavefront, different types of wavefront. पहला हम पॉइंट सोर्स लेते हैं, पॉइंट सोर्स। हमें वैसे Wavefront की हेडिंग डालनी चाहिए, लेकिन हम सोर्स की बात कर रहे हैं। पॉइंट सोर्स लिखिए, अब point source has spherical wavefront, point source has spherical wavefront, spherical wavefront.
ठीक है, कैसे? ये, ये एक पॉइंट सोर्स है, यानी चारों तरफ वेव जा रही है ना, तो वेव इस तरीके से इसमें ऐसे चलेगी, ठीक है, ऐसे। एक्चुअली में वेव तो ऐसे निकली है, वेव ऐसे निकल रही है इससे, ये पा-, ये रे की तरह चल रही है, वो मीडियम को धक्का मार रही है, ठीक है। तो आपको नज़र क्या आ रहा है कि पूरा स्फीयर आगे बढ़ता हुआ आ रहा है। अगर आप पत्थर फेंके तालाब में तो तालाब में जो रिंग्स बनती हैं वो रिंग्स लगती हैं ऐसे ऐसे आगे आ रही हैं, ठीक है। जबकि कोई भी रिंग जो मूव करेगी ना, वो जो पानी का वो पार्टिकल है वो किनारे नहीं आता है, वो केवल एनर्जी को ट्रांसफर करता है। अगर कोई एक कार्क का टुकड़ा या कोई भी लकड़ी का टुकड़ा आप तालाब में डाल दीजिए और आप पत्थर मारिए तो लकड़ी का टुकड़ा वहीं पर ऑसिलेट करेगा। बोले नहीं हम किनारे ले आएंगे, कैसे? कहें हम ऐसे निशाना लगाएंगे और ऐसे मारेंगे कि ईंटें, अरे भाई आप जब उस, उसी पे मारोगे तो, तो टुकड़े पे आप एनर्जी ट्रांसफर कर रहे हो ना। आप कहीं और वेव उत्पन्न करिए तो आप देखोगे वो लकड़ी का टुकड़ा या कार का टुकड़ा वहीं पर ऑसिलेट करेगा, मतलब पानी का पार्टिकल किनारे नहीं आ रहा है, केवल एनर्जी को ट्रांसफर कर रहा है। तो किसी पॉइंट सोर्स का वेव, जो Wavefront कैसा होता है? स्फेरिकल होता है। लिखिए, बस शॉर्ट में लिखिए, point source has a spherical wavefront. और डायग्राम
सर wave नेचर होता ही क्यों है?
नहीं, वो होता क्यों नहीं है? न-, देखिए सुनिए, नेचर में कोई चीज क्यों नहीं समझाई जाएगी, नेचर में होता है वो उसको एक्सप्लेन कर दिया था कि ऐसा होता है, वो वेव के फॉर्म में चलती है।
पानी में अगर हम लोग डालते हैं तो वो वेव के फॉर्म में आता है, तो जो है क्या वो प्लेन के फॉर्म में क्यों नहीं आता?
नहीं, क्यों का कोई रीजन नहीं। हाँ, अरे भाई हमने क्या कहा, वो वेव के फॉर्म में ही आता है, वो नेचर की प्रॉपर्टी है। नेचर के प्रॉपर्टी ये नहीं कहते वेव में ही क्यों जाती है, वो, वो नेचर की अपनी प्रॉपर्टी है। आप कहें ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन इसके चारों ओर ग्रेविटी होती ही क्यों है, तो हमने कहा कोई पार्टिकल है उसके चारों ग्रेविटी होती है तो होती ही क्यों है, नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने कहा मास जो पार्टिकल होता है उसके चारों होती है तो क्यों होती है,
सर कोई रीजन तो होगा ना।
ग्रेविटी क्यों होती, कोई रीजन नहीं है।
सर ग्रेविटी की बात ही कर रहे हैं आप।
ग्रेविटी जैसा, हाँ जैसा उसी की बात कर रहा हूं, लाइट क्यों चलती मतलब नहीं, लाइट इस फॉर्म में चलती है, उसी प्रॉपर्टी को हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। बस उसकी उस प्रॉपर्टी को हम डिस्कस कर रहे हैं कि हाँ ऐसा होता है लाइट में, उसी को हम डिस्कस कर रहे हैं, क्यों होता है वो लाइट जाने, ठीक है। केवल जैसे हमने कहा भाई यहां भी क्यों लग सकता है ना, ग्रेविटी होती ही क्यों है, दो चार्ज पार्टिकल अट्रैक्ट रिपेल करते ही क्यों है, अट्रैक्ट करते ही क्यों है, बोले इलेक्ट्रिक फील्ड है तो चार्ज पार्टिकल चारों इलेक्ट्रिक फील्ड होता ही क्यों है, तो वो नेचर है, वो नेचर में। तो इसी प्रकार से नेचर में कुछ घटनाएं होती हैं, उनको हम स्टडी करते हैं कि भाई ऐसी घटना होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, एक मिनट। दूसरा Wavefront है सिलेंड्रिकल Wavefront. अब Wavefront का नाम लेते हैं, cylindrical wavefront, cylindrical wavefront.
देखिए अगर हम एक ट्यूबलाइट ले लें, एक ये ट्यूबलाइट ले लें, तो ये मान लेंगे कि लाइट चारों तरफ निकल रही होगी। ट्यूबलाइट के चारों ओर का सरफेस कैसा माना जाएगा? सिलेंड्रिकल, ऐसे होगा पूरा। तो सिलेंड्रिकल Wavefront होता है, यानी कि सिलेंड्रिकल Wavefront के लिए सोर्स कैसा होना चाहिए? नहीं, सिलेंड्रिकल सोर्स है, लीनियर इन शेप होना चाहिए। ये लीनियर होता है, ट्यूबलाइट में तो फिलामेंट ही होता है ना, तो ये लीनियर सोर्स होता है। यानी अगर सोर्स लीनियर है, लीनियर सोर्स, तो उसका Wavefront कैसा होगा? सिलेंड्रिकल होगा। ये एक पतली सी ट्यूबलाइट है, इसके चारों तरफ वेव ऐसे निकल रही है, ठीक है। तो आप एक चाहो तो एक सिलेंडर यहाँ पर खींच सकते हो, ये सिलेंड्रिकल है। इसलिए में इस ट्यूबलाइट से बहुत सारी वेव्स ऐसे रेज निकल रही हैं, ठीक है, और ये सिलेंडर को, इस सरफेस को धक्का मार के आगे बढ़ा रही है, एनर्जी ट्रांसफर कर रही है। ये लीनियर सोर्स है, स्ट्रेट लाइन लीनियर होता है ना, तो ये लीनियर सोर्स है, ये पूरा सोर्स आपका है। और ये Wavefront है जो हमने स्फीयर बनाया है, ये Wavefront है, Wavefront है। कैसा Wavefront है ये? ये स्फेरिकल Wavefront है, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, सिलेंड्रिकल Wavefront है, सिलेंड्रिकल Wavefront है ये। तो आपसे पूछ सकता है कि भाई सिलेंड्रिकल Wavefront के लिए सोर्स कैसा होना चाहिए, आप कहेंगे लीनियर सोर्स होना चाहिए, ठीक है। अब अगला है प्लेन Wavefront कैसा होता है। देखो प्लेन Wavefront नहीं होता है, तो फिर पढ़ाया क्यों जा रहा है? देखिए आप अगर मान लेते हैं पॉइंट सोर्स ले लीजिए, कैसा Wavefront होता है इसका? स्फेरिकल। जब आप नज़दीक रहोगे तो स्फीयर ज़्यादा कर्व होगा और दूर जाओगे तो इसका कर्वेचर क्या होता है, धीरे धीरे कम होता जाएगा, बहुत दूर जाके आपको क्या लगेगा, ये एक प्लेन हो जाता है। तो या सिलेंड्रिकल मान लो, ये सिलेंड्रिकल को का शेप होता है, तो ये हल्का सा अगर शेप उसको आप करते जाओगे थोड़ी देर बाद क्या हो जाएगा, ये प्लेन हो जाएगा। तो अगर चाहे पॉइंट सोर्स हो चाहे वो लीनियर सोर्स हो, थोड़ी दूर जाने पर उसका जो स्फेरिकल शेप या उसका सिलेंड्रिकल शेप कैसा हो जाता है, प्लेन। तो हम कहेंगे जब सोर्स बहुत दूर होता है, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे होता है, तो सोर्स जो हमको Wavefront दिखता है वो कैसा होता है, तो लिखिए when the source is far away, when the source is far away then the wavefront looks like the plane wavefront. होता नहीं है, ध्यान रखिएगा, wavefront looks like a wave plane wavefront, उसको हम प्लेन Wavefront रे वो बिहेव करता है। <clears throat> तो ये तीन प्रकार के Wavefront होते हैं ना। तो ये एक तरीके से प्लेन है, ऐसे ये प्लेन है, और यहाँ से इस प्रकार से यहाँ से वेव ऐसे आ रही है, इसको धक्का मारेगी तो आगे कौन मूव करेगा, ये प्लेन मूव करेगा, ठीक है। ये प्लेन थोड़ी देर बाद यहाँ पहुंच जाएगा। तो ये मान रहे हैं कि पीछे से जो लाइट की रे है वो इसको धक्का मार के यहाँ लेके आ रही है, आगे बढ़ा रही है, इस प्रकार से ये प्लेन Wavefront होता है। यही वाली लाइट बढ़ाई है, ये वाली, तो ये प्लेन Wavefront कहलाता है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के Wavefront हैं। Wavefront बात समझ में आ गई, Wavefront क्या होता है। अब हाइगेंस की वेव थ्योरी लिखिए, Huygen's wave theory, मतलब हाइगेंस का एजम्पशन क्या था, Huygens wave theory, Huygens wave theory, Huygens wave theory. वैसे कहीं कहीं पर हाइजेंस पढ़ते हैं लोग, लेकिन Hindi की बुक में हाइगेंस नाम दिया। क्या लिखा है, हाइगेंस लिखा है ना, हाँ Hindi में हाइगेंस है, क्योंकि हमको ये कोई फोन के बताया नहीं कि my name my mother है कॉलिंग मी हाइगेंस और हाइजेंस, तो हम लोग अपना हाइजेंस भी बोल लेते हैं, कुछ लोग वेजेंस भी बोल लेते होंगे, कुछ भी नहीं, वेजेंस होता नहीं है, मतलब साइंस का टीचर तो मालूम होगा क्या होगा। अब जो साइंस का टीचर ना हो उसको ये पढ़ना हो तो वो कहेंगे वेजेंस लिखा हुआ है, हैं? <laughs> लिखिए, according to Huygens, according to Huygens, ये वेव थ्योरी है। इस थ्योरी के आधार पर उन्होंने एक प्रिंसिपल दिया था, एक सिद्धांत दिया था, वो अलग होगा। According to Huygens light travels in the form of wave, light travels in the form of longitudinal wave, light travels in the form of longitudinal wave. Since, मतलब जो Prakash है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव मतलब बोले तो लॉन्गिट्यूडनल का मतलब क्या होता है, अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में चलता है। Since wave requires a medium to travel, क्योंकि तरंगों को चलने के लिए माध्यम की जरूरत होती है। Since wave requires a medium to travel, so Huygens imagined, imagined and, ये चल रहा तुम्हारा पेन, ऐसे काम चला रहे हो, को मांगे, ये तो तुम ऐसा चला रहे हो जैसे फिल्म में शाहरुख खान वाली फिल्म नहीं थी वो कौन सी बादशाह, उसमें कुछ होटल में जाके ऐसे ऐसे लिखता है, फूल ऐसे नाक खुल जाता जाता है, वो नीचे कार्बन में वो आ जाता है, ऊपर कुछ नहीं आता है, नहीं <laughs> वही वैसे ही लिख रहे हो कि ऊपर कुछ नहीं आएगा, वो नीचे आएगा। सुना है ना आपने, वो देखा होगा। हाँ, Huygens imagined an all pervading, हर जगह जो भेद जाए, भेद थे, all P E R V A D I N G, all pervading medium मतलब सर्वव्यापी, हर जगह व्याप्त, all pervading medium called ether, called ether.
और उन्होंने कहा कि उसमें हर प्रकार की प्रॉपर्टी होती है जो लाइट को प्रोपेगेट कर सकता है। तो लिखिए it has all properties necessary for propagation of, it has all properties, all necessary properties for the propagation of light waves. It has all the necessary properties for the propagation of light wave. ये हाइगेंस ने माना था, लेकिन ईथर वीथर कहीं दिखा नहीं। उनको बताया गया दिखा, ईथर कहीं दिखाई पड़ रहा है, तो कहें अरे हमने ऐसे ही मान लिया ईथर नहीं दिखे तो। अब हाइगेंस ने अपने सिद्धांत के आधार पर एक प्रिंसिपल बनाए। तीन प्रिंसिपल थे, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। Huygen's wave theory आएगी तो ये लिखेंगे हल्का सा। लिखिए Huygens principle, Huygens principle, principle, Huygens का सिद्धांत। तीन बातें उन्होंने बताई थी, उनको ध्यान से पढ़िएगा। According to Huygens, according to Huygens, तीन पॉइंट लिखे होंगे आप हिंदी में। According to Huygens number one लिखिए। देखो हाइगेंस का पहला तो ये कहना था कि जैसे मान लिया ये एक सोर्स है, ठीक है, यहां से लाइट चली, किस फॉर्म में चलना है, वेव के फॉर्म में चली है। वेव को चलने के लिए क्या चाहिए, मीडियम चाहिए। इन्होंने मीडियम कौन सा माना, ईथर। तो ये कह रहे थे मान लिया इसके चारों ओर ईथर ऐसे प्रेजेंट है, ठीक है, जैसे यहां से वेव निकली इसके अगल बगल ईथर रहा होगा, तो ये सब जाके ईथर वाले पार्टिकल में टकरा गई होंगी, तो ईथर का पार्टिकल क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा और वो बगल बगल वाले ईथर पार्टिकल को एनर्जी ट्रांसफर कर देगा। इस प्रकार से वो लाइट को आगे बढ़ाएगा। यानी कि ये जितने भी ईथर पार्टिकल हैं वो एक सरफेस पे पड़े हैं ना, इस सरफेस को क्या कहते हैं, Wavefront कहते हैं। तो Wavefront के जितने भी पार्टिकल हैं वो नई वेव का या नए सोर्स का काम करेंगे और यहाँ से नई वेव निकलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। फिर बगल में एक ईथर का सरफेस होगा, उस पर जाएंगी, वो ईथर का पार्टिकल वाइब्रेट करेगा, इसके ऊपर बहुत सारे ईथर के पार्टिकल्स हैं, वहां से नई वेव निकलना शुरू हो जाएंगी। पहला पॉइंट समझ में आ गया। तो पहला पॉइंट लिखिए, every particle of the medium, every particle of the medium, every particle of the medium situated on the wavefront, situated on the wavefront acts as a new wave source. Every particle of the medium situated on the wavefront acts as a new wavefront, एक नए Wavefront तरह बिहेव करेगा, from where new waves originate, from where new waves originate. These waves are called secondary wavelets. These waves are called secondary wavelets. ठीक है, पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट वो कह रहे हैं जो ये सेकेंडरी वेवलेट्स होंगे ना, वहां से नई वेव निकलेंगी और वो नई वेव हर डायरेक्शन में उसी स्पीड से लगातार आगे बढ़ती रहेंगी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, the secondary wavelets travel, the secondary wavelets travel in the medium, secondary wavelets travel in the medium in all directions, in all the direction with the speed of original wave. Wave बोले तो light, with the speed of original wave, wave को ब्रैकेट में आप लाइट लिख सकते हैं, original wave in the medium. मतलब जैसे यहाँ से सोर्स से लाइट निकली, जो स्पीड यहाँ होगी वही ये सेकेंडरी वेवलेट्स से जो वेव निकलेगी वो भी वही स्पीड होगी, स्पीड चेंज नहीं होगी। ये नंबर दो हो गया। ठीक है, नंबर थर्ड जो कि most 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 important concept है, इसी कंसेप्ट को बेस मान करके आगे के प्रूफ बताए जाएंगे। नंबर नेक्स्ट लिखिए, द एनवेलप, इसको Hindi में अन्वालोप कहते हैं, वो तो और टफ हो गया। The envelope of the secondary wavelets, the envelope of the secondary wavelets in the forward direction, the envelopes of the secondary wavelets in the forward direction at any instance, at any instant gives the new wavefront at that instant. The envelope of the secondary wavelets in the forward direction at any instant gives the new wavefront at that instant. ये थोड़ा अंग्रेजी में हो गया, पहले वाली तो दो अंग्रेजी थोड़ा सस्ती थी, ये थोड़ा कठिन अंग्रेजी हो गई और Hindi भी कठिन हो गई। अन्वालोप, द्वितीयक तरंगिकाओं पर खींचा गया अन्वालोप नई स्थिति को बताता है, है ना। अन्वालोप भी टफ हो गया। अब Hindi में भी टफ हो गया, इंग्लिश में भी टफ हो गया, तो किसमें बताया जाए? लाहौल विला कुवत, उर्दू में बता दिया वो भी गड़बड़ हो गया। जरा समझने की कोशिश करिए, बस यही पॉइंट है। सावधान, इन्होंने कहा एनवेलप का मतलब होता है किसी सरफेस को टच करता हुआ एक टेंजेंशियल सरफेस। जैसे मान लीजिए, मान लेते हैं, ठीक है, ना मानिए, समझिएगा तब समझ में आएगा। ये एक सोर्स है, ठीक है। अब चूंकि डायग्राम गंदा बनाते हैं लेकिन अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे। मैं मान लूं कि यहां से वेव निकल रही है और वेव की स्पीड है पांच मीटर पर सेकेंड। लाइट भी गुस्सा रही होगी कि बात ससुरा हमारी करा, स्पीड दे रहा है गधे की, नहीं गधा तेज चलता है। इसकी स्पीड है पांच मीटर पर सेकेंड, मतलब यहां से जो वेव चली होगी वो एक सेकेंड में पांच मीटर डिस्टेंस कवर करेगी। सही कह रहा हूं मैं? यानी कि अगर मैं कहूं कि एक सेकेंड बाद पांच, इससे पांच मीटर दूर जितने भी पार्टिकल होंगे उन सब पर सबके पास वेव पहुंच जाएगी, तो सही है। ध्यान समझिएगा, हर डायरेक्शन पहुंचेगी, लेकिन हम फॉरवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहे हैं। वेव तो इधर भी चलेगी ना, लेकिन हम आगे की बात कर रहे हैं। हमने कहा कि भाई ये एक सोर्स है, यहां से लाइट निकल रही है। मैं मान लेता हूं कि लाइट की स्पीड है फाइव मीटर पर सेकेंड, तो क्या मैं कह सकता हूं कि एक सेकेंड बाद इससे पांच मीटर दूर जितने भी पार्टिकल होंगे उन सबको ये लाइट मिल जाएगी? यानी कि हम ये देख रहे हैं कि एक सेकेंड बाद इस पार्टिकल को, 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 सबको वेव मिल गई। ठीक है, ये एक Wavefront है ना। तो क्या ये सब पार्टिकल ऑसिलेट करना शुरू करेंगे, नहीं करेंगे? नई वेव निकालेंगे? क्या स्पीड होगी? पांच मीटर पर सेकेंड। तो यानी कि मैं कह सकता हूं इस पार्टिकल से निकलने वाली वेव चारों डायरेक्शन में कितनी डिस्टेंस कवर करेगी एक सेकेंड में? पांच मीटर। तो क्या मैं कह सकता हूं कि यहां से चलने वाली वेव, मैं मान लूं कि पांच सेंटीमीटर या पांच सेंटीमीटर मान लेते हैं, मीटर माना था, क्या माना था, पांच मीटर का एक हमने स्फीयर खींच दिया, तो ये वेव यहां पहुंच गई एक सेकेंड बाद। भाई अगर वेव की स्पीड पांच मीटर पर सेकेंड है तो जो वेव यहां पहुंची है एक साथ पहुंची ना सब जगह, तो यहां से जब वेव वाइब्रेट हुआ, यहां से नई वेव निकली, तो एक सेकंड में कितने डिस्टेंस कवर की? पांच। तो चारों दिशाओं में कवर करेंगे ना। ऐसे यहां भी पांच कवर करेगी चारों दिशाओं में, क्यों? यहां भी चारों दिशाओं में करेगी, यहां भी पांच करेगी, यहां भी पांच करेगी, यहां भी पांच करेगी, क्यों? तो अगर मैं इन सभी सरफेस को टच करता हुआ एक स्फीयर खींच दूं, एक सरफेस खींच दूं, इसी को एनवेलप कहते हैं। इसी को कहा क्या जाता है? एनवेलप का मतलब होता है किसी भी उसको टच करता हुआ एक, एक टेंजेंशियल सरफेस खींच दिया जाए। ठीक है, जैसे आप सब लोग अगर सेम हाइट के बैठे हो और आप खड़े हो जाएं, सेम हाइट के मान रहे हैं, तो आपकी खोपड़ी को टच करता हुआ एक सरफेस खींच दें तो एनवेलप है, टचिंग ऑल द खोपड़ीज। ठीक है, तो ऐसे यहां भी वेव पहुंच जाएंगे, ऐसे नहीं पहुंच जाएंगी। तो अब बताओ नई वेव यहां पहुंच गई? नहीं पहुंच गई। तो यहां से नई वेव निकलना शुरू कर नहीं करेंगी? ठीक है, स्टेटमेंट अब दोबारा पढ़िए।
स्टेटमेंट क्या कह रहा है, the envelope of the secondary wavelets in the wavefront, in the sorry in the forward direction at any instant gives the new wavefront. मतलब आप एक तरीके से वेव इस सरफेस पे आ गई, एक नया Wavefront है कि नहीं है, यहाँ से वेव निकलना शुरू करेंगी, वो भी हर डायरेक्शन में ऐसे चलेंगी, ठीक है। फिर हम एक नया सरफेस खींचेंगे, फिर आगे वेव निकलेंगी, वेव इधर भी जाएँगे, ऐसा नहीं है, ऐसा थोड़ी बल्ब जलेगा तो आगे ही लाइट देगा, पीछे भी देगा, लेकिन हम बात करें केवल फॉरवर्ड डायरेक्शन की। तो समझ में आ गई बात। ये तीसरा पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फिर समझ लीजिएगा। सेकेंडरी वेव को, सेकेंडरी वेव को टच करता हुआ कोई भी सरफेस नए Wavefront को बताता है। जैसे हम रिफ्लेक्शन की बात करेंगे तो रिफ्लेक्शन में एक Wavefront होगा इंसिडेंट और एक Wavefront होगा रिफ्लेक्शन। Wavefront की बात कर रहे हैं, वेव की थ्योरी आ रही है ना। तो हम क्या करेंगे, एक Wavefront गिराएँगे और रिफ्लेक्शन कैसे प्राप्त करेंगे, जो सरफेस सभी सेकेंडरी वेव को टच करेगा, जो सरफेस सभी सेकेंडरी वेव को टच करेगा, हम कहेंगे ये वेव की नई पोजीशन है। मतलब इंसिडेंट के बाद नई पोजीशन क्या होती है, रिफ्लेक्शन। तो रिफ्लेक्टेड Wavefront मिल जाएगा। हम रिफ्लेक्शन पढ़ेंगे, रिफ्लेक्शन में लाइट को मीडियम चेंज करना पड़ेगा, तो पहले तो लाइट वेव को डालेंगे और जब हम मीडियम चेंज कराएँगे तो मीडियम चेंज करने के बाद हमको रिफ्रैक्टिंग Wavefront चाहिए। तो जो, जो सरफेस या जो सरफेस ऐसा जिसको सभी सेकेंडरी वेव टच करेंगे, हम कहेंगे ये वेव की नई पोजीशन है, यानी कि रिफ्रैक्टिंग Wavefront है। ये उसको पहचानने का तरीका है। तो तीसरा पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो पहला तो आपने देखा फिर Nature of light क्या होता है, जो कि नहीं पूछा जाएगा, लगभग नहीं पूछा जाता है, ठीक है। फिर Wavefront क्या होता है ये पूछा जाता है। फिर हाइगेंस की वेव थ्योरी, अगर वेव थ्योरी आ जाती है, ठीक है, तो एक कंफ्यूजन होता है कभी-कभी कि एग्जामिनर Huygen's Principle चाहता है कि वो वाली वेव थ्योरी चाहता है। तो अगर Huygen's Principle आएगा तो उस थ्योरी को पढ़-, बताते हुए कि हाइगेंस ने ऐसा प्रपोज किया था और उन्होंने ये तीन प्रिंसिपल दिए थे, तो उसको भी सम-, समझा दीजिएगा एक आध लाइन में, और ये प्रिंसिपल लिख दीजिएगा। इस प्रिंसिपल का तीसरा point most, most, most important है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हाइगेंस की थ्योरी है। और हाइगेंस एक ऐसे दमदार व्यक्ति थे जो न्यूटन के दौर में न्यूटन की कही गई बात को थोड़ा अपोज करके नया नियम बनाया। अदरवाइज न्यूटन ने अगर कहा कि सूर्य काली लाइट देता है, कि शीशा काली लाइट देता है, कहाँ से उसको गोरी लाइट कह दें? न्यूटन जो कहते हैं वही सही। आपने देखा लाप्लास करेक्शन इलेवंथ पढ़ा होगा आपने। न्यूटन एक बात कहे गए थे साउंड की स्पीड के बारे में कि गैसेस मीडियम में साउंड चलती है तो वहाँ पर टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, लेकिन वैल्यू सही नहीं आ रही थी। कोई उस दौर में ऐसा साइंटिस्ट नहीं था जो उस थ्योरी को सही कर सके। सौ साल बाद लाप्लास साहब ने करेक्शन किया कि भाई ये गलती थी। अब चूँकि किसके नियम में करेक्शन किया, तो इंपॉर्टेंट हो गया लाप्लास करेक्शन, ठीक। लाप्लास को ऐसे कहा जाता है कि, अ, वेस्ट, वेस्टर्न में न-, न-, न्यूटन ऑफ द फ्रांस कहा जाता है। बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे वो, मतलब एक मैथ, वो वाले नहीं मैथमेटिशियन, बड़ा बड़े वाले मैथमेटिशियन थे, उनको न्यूटन ऑफ फ्रांस कहा जाता है, ठीक है। मतलब मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपने तो इलेवेंथ लाप्लास पढ़ लिया केवल, ठीक है, और लाप्लास जब ग्रेजुएशन में आते हैं मैथमेटिक्स में तो बड़े बड़े <laughs> टकलू लोग खोपड़ी ऐसे खुलाएगा, भाई क्या बता रहे थे, और हम तो इसीलिए न्यूटन ऑफ फ्रांस है, मतलब वो नहीं भी टकलू हो तब भी खोपड़ी खुलाएंगे, तो ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है।